लोगों को लोन दिलाने प्रतानमंत्री आवास योजना के तहत आवास दिलाने वो लोगों को जौब दिलाने के नाम पर ठगी करने वाले गेंग की एक महिला समय दो लोगों को कोतवाली दादरी पुलिस ने रेल वेश्टेशन से गिरफतार किया है इनके पास से चार फाइलें विविन दस्ताबेज और दो रजिश्टर वरामत किये गए है पुलिस की गिरफ्त में आये सत्वीर व विनिता को कोतवाली दादरी पुलिस ने उस समय रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार किया जब दोनों शहर छोड़ कर भागने की फिराक में थे एडिशनल डिसीपी अशोक कुमार ने बताया कि दादरी थाने पर गाजियाबाद के रहने वाले ब्रह्मधेव ने और पाँच अन्य लोगों ने शिकायत दर्ज कराई थी कि उन्हें प्लाउट पर मकान बनवाने के लिए लोन देने के लिए दादरी के रेलबेर रोड प पर से 5% पहले ही लिया जाएगा इस तरह उन्होंने 2 लाक रुपिय पहले ही ले लिये लेकिन कोई भी लोन नहीं कराया पिड़ित इनकी सौप पर पहुँचा जहां पर उसने पाया कि पहले से ही काफी लोग मौजूद थे और उन्होंने बताया कि उनके साथ 20 तरह से ठग की वारदात को अंजाम दिया गया है एडिशनल डिसीपी ने बताया कि इसके बाद पिड़ित ने सभी लोगों के साथ मिलकर दादरी पुलिस से इसकी शिकायत की शिकायत के अनुसार दोनों आरोपी भरुसा दिला कर अपनी कमपनी जीयस इंटर प्रजेज के नाम पर आध मुकदमा दर्ज कर लिया और जांच में जूट गयरुस को पता चला किए दौनों आरोपी कही भागने की फिराक में है इस दोरान पुलिस ने दविस देते हुए सत्तवीर और बेनिता को रेल वे स्टेशन से ग्रफतार कर लिया दौनों आरोपियों को ग्रफतार कर ने के इसीपी दादरी और सिचो दादरी की टीम को एक वड़ी सफुता मिली है इन लोगों द्वारा पादी स्री ब्रम देव शर्मा वा अन निपांच प्यूडितों की शिकायत पर लोन देने के नाम पर लोगों से रुपए लेना और गोपा धड़ी करना पता लोन ना दिलवाने के मामले में डिड़क्टिव एनालिसिस और मैनुवल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए अभ्यूप्त सर्टिमीर सिंग और उसकी साथी अभ्यूप्ता जो की एक महिला है उसको गरफ्तार किया गया है इनके पास से फाइडेंड रेजिस्टर और विबिन ने अन्य दस्तावेज ब्रामद हुए हैं ये लोग रेल्वेश्टेशन से कही जाने की इतिराक में थे इसको दादरी और उनकी टीम बड़ा इनको गरफ्तार किया गया है और उस तांच के आधार पर संगत हराओं में इनको जेव प्रवाना किया जा रहा है तो था इनके जो गरफ्येशना में अन्य साथ संकलम हैं वो तक पर थासे करके इसमें इनके विबिकरी कारवाई सम्च कि परही गया है